हेलो प्रेंड्स आद आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चानल पर कैसे हो आप सब लोग I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे मैं आपको बताती हूँ आज विग्मिदास वेंडर अप्लिकेशन पर ही beauty and personal care वाली shop को कैसे create करना है यहाँ पर आपको विग्मिदास वेंडर अप्लिकेशन पर ही जाना है जाने के बाद आपको यहाँ पर create your account पर जाना है यहाँ पर full name एंटर करनी होगी यहाँ पर email id एंटर करनी होगी then phone number जो भी आपका phone number होगा ना उसे यहाँ पर enter कर देजिए then यहाँ पर otp आपके phone number पर मिल जाएगी then password create करना है जो भी password create करना चाते हो कर सकते हो then register then यहाँ पर आपको register करने के बाद store listing, vehicle listing और service listing मिल जाएगा store listing पर जाना है first आपको यहाँ पर shop name एंटर करनी होगी जो भी आपके shop name होगी यहाँ पर enter करना है then यहाँ पर off category select करनी है then location then यहाँ पर state then यहाँ पर city then यहाँ पर area then यहाँ पर address then यहाँ पर select पान या आधार पान या अधार को select करना है then trade license जो भी आपकी trade license होगी यहाँ पर select करनी है then SSACI license को select करनी है यह selected आपके पास होता कर सकते हो वरना ना हो तो आप current bin को भी यहाँ पर upload कर सकते हो then आपकी store की photos को यहाँ पर upload करनी है upload then register register करते हैं यह हो गए action completed explore orders page आपको orders page लिक करने पर all orders, sending orders, confirm orders और delivered orders और total products वाला interface दिखाए देगा friends आपको membership के right में जो circle दिखाए दे रहाना यहाँ पर आपको subscription days दिखाए देंगे और जो उपर है bell icon वाला button bell icon वाला button है इस पर आपको notifications मिल जाएंगे और location मिल जाएंगा site पर then यहाँ पर आपको share all option दिखाए देगा, share भी कर सकते हो easily यहाँ पर whatsapp पर भी share कर सकते हो then आपको three horizontal lines select करनी है then आपको profile setting करनी है यहाँ पर आपको green label वाला active state दिखाए ना यहाँ पर आपको click करने पर आपकी shop customer application में अब label higher करके दिखाएगा अगर आप inactive करते हो आप leave हो या फिर तो आपको कोई काम है या फिर तो busy हो तो आप inactive easily कर सकते हो then profile setting करनी है profile setting में आपको delivery या पीकप दोनों में से एक option को देना होगा मैं दूंगी delivery then यहाँ पर how many km आप self serve करते हो अपने दुकान जितनी दूरी पर दिखाना चाते हो दिखा सकते हो जिसके product आप beauty and persons के रहे प्रोडेक्स को कितनी किलोमेटर पर digitally show करते हो यहां पर एंटर कर सकते हो then delivery charger delivery charger center करना है दन्या पर free delivery अगर बहुत ज्यारत बहुत ज्याद ज्यादा सेंटी वाले products हो अगर customer खरीदेगा तो आप उसे free delivery भी दे सकते हो जो भी vendors होंगे आप free delivery दे सकते हो उन लोगों को then update यह होगी update देन आपको खिट से जाना है आग product पर यहां पर आपको products add करनी है जो भी आपकी product होगी यहां पर add करनी है पर original price enter करनी discount price हम पर unit हम पर discount price enter करनी है एंटर करने के बाद जितनी पर आपके पास unit होगी उसे enter करना है then हम पर stock then हम पर describe करना है products के बारे में यह होगा यहां पर फोटो को add करनी है जो भी आपके पर फोटो होगी उस product यह add कर दीजिए होगा product added okay product add हो चुकी है next आप आए इसी थरह next product को भी add कर देना है then यह हो गया मैंने एक slipper add कर दिया है then state भी दे दिया है इसका category selected photo भी added हो चुकी है then add products आप जितने चाहिए उसने products को add कर सकते है product added okay then आपको जाना है edit products पर आप यहम पर easily edit और delete भी कर सकते हो then आपको जाना है subscription पर subscription पर जाने पर आपको 30 days का 180 rupees solar pack दिखाए देगा first month के लिए वह ही available है next में आपको updates होते रहेंगे और pay no पर click करती हूं my friends आपको 30 days वाले 180 rupees पर then pay no कर देना है pay no पर यह आप card UPI जो भी आपके पास होगा online transaction भी कर सकते हो wallet पर जाना है मैं इसमें करते हूं then OTP OTP इंटरस देनी है then verify action completed payment successfully आप 30 days के लिए सब्सक्राइब हो चुके हो करके बता रहा है यह अब मैं आपको बताते हूं कैसे आप customer applications में जाकर order space को कैसे चक करना है हम पर अपनी दुकान को open करना है then यह आपर add कर देना है successfully added to card card पर जाना है जाकर आपको check out कर देनी है then continue then successfully order हो चुका है अब हमें बेंडर application पर जाना है अपना order आचुका है हमें यह आपर accept करते नी है accept करने के बाद हमें जाना है confirm orders पर confirm orders पर जाने के बाद call लों पर बात भी कर सकते हैं location देख सकते हैं और complete अब देना है हमें यह confirmed हो चुका है order यह हो गया है friends आपको order check करने को चेक करके सब्सक्रिप्शन भी हो गया है सब कुछ हो गया है order कैसे deliver करना है यह भी हो गया है then आप next series को continue रखना friends और next video को like share subscribe करना मत भूलिए देखना जरूर friends vendor application के लिए बहुत easy application है 0% commission वाली app है और business बहुत ज्यादा improvement हो जाएगा आपका digitally हो जाएगा thank you friends thank you for watching this video